राहुल जी, कंजम्पशन स्पेस को इस वक्त कैसे देखना चाहिए? क्योंकि एक बात, क्या इसे हम दो पार्ट्स में डिवाइड करें, रूरल कंजम्पशन को अलग देखें जहां पर थोड़े पिकअप के ग्रीन शूट्स दिख रहे हैं, और क्या अर्बन कंजम्पशन जहां थोड़े स्लो डाउन की आशंका है, इन्फ्लेशन हो, इंटरेस्ट रेट हो, उसको अलग दें। कैसे कंजम्पशन की बास्केट में अगर पोर्टफोलियो किसी को बनाना हो तो वो कैसे स्टॉक्स का सिलेक्शन करें?
Uh, नहीं, बिल्कुल सही बात है। आई थिंक अर्बन कंजम्पशन काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया था पिछले दो साल में, uh, काफ़ी हद तक। सारे अर्बन कंजम्पशन तो नहीं अच्छा किया, लेकिन जैसे ऑटो बोलेंगे या लग्जरी प्रोडक्ट्स या लग्जरी स्पेंडिंग जो इसको बोलते हैं, वो काफ़ी अच्छा परफॉर्म की थी। और जो जो छोटे टिकट साइज वाली कंजम्पशन है वो इतने अच्छा परफॉर्म नहीं की थी। तो कंजम्पशन में एक ये रहता है कि हमेशा कोई ना कोई पार्ट ऑफ कंजम्पशन हमेशा अच्छा कर रहा होता है, और हमें ये देखना है कि रूरल और अर्बन की बजाय मैं देखता हूँ कि हमेशा सेगमेंट्स की ड्यूरेबल्स हो गया, ऑटो हो गए, क्यूएसआर हो गया, या फिर FMCG, hotels, travel. So there are six seven segments. ये छः सात सेगमेंट में हमें देखना है कि कौन से दो तीन सेगमेंट में ऑलरेडी रिकवरी आ चुकी है और ग्रोथ आ चुका है और एक्सपेक्टेशंस थोड़े हाई हैं, और कौन से ऐसे सेगमेंट्स हैं जैसे कि एफएमसीजी हो गया जहां की रिकवरी अभी शुरू हुई है और एक्सपेक्टेशंस अभी भी थोड़ी लो हैं, या जैसे अर्बन कंजम्पशन में जो डिस्क्रिशनरी स्पेंडिंग है जैसे रिटेल या वैल्यू रिटेल या अर्बन रिटेल या क्यूएसआर, जहां पे काफ़ी स्लो डाउन आया है पिछले दो साल में, और क्या वो वहां पे हमें ऐसी कोई साइंस दिख रही हैं जो कि रिकवरी की तरफ हमें इंडिकेट कर रही हूँ, वो सब सेक्टर्स पे हमारा ध्यान है। तो अर्बन और कंजम अर्बन और रूरल की बजाय हम ये इनको सेगमेंट्स में हमें देखना चाहिए, उससे हमें शायद ज़्यादा क्लैरिटी मिलेगी।
तो आ, क्या एक क्लासिफिकेशन की जा सकती है राहुल इसमें कि आ, अगर इसको हम दो अलग अलग सेगमेंट्स में ना बांट के ओवरऑल एक पूरी बास्केट में, जैसे आपने सेक्टर्स की बात करी, इसमें किस तरह से एक पोर्टफोलियो को डिज़ाइन किया जा सकता है, कौन से सेक्टर्स यूज कर, चूज करने चाहिए, सब सेक्टर्स चूज करने चाहिए?
आज जैसे एफएमसीजी और अर्बन रिटेल या वैल्यू रिटेल इन सेगमेंट्स पे मुझे लगता है कि ज़्यादा ध्यान देना चाहिए, क्योंकि पिछले एक दो साल में जो स्लो डाउन आया है अब वो अच्छे मानसून की वजह से बोल लीजिए या बेस इफेक्ट की वजह से बोल लीजिए, थोड़ी सी रिकवरी की उम्मीद ज़्यादा है मुझे वहाँ पे। लेकिन जहाँ पे ऑलरेडी तीन चार साल से अच्छा ग्रोथ चल रहा है, जैसे कि ट्रैवल हो गया, टूरिज्म हो गया, या फिर लग्जरी आइटम्स हो गए या हाई टिकट आइटम्स हो गए जैसे एसयूवीज, ऑटो, वहाँ पे थोड़ा सा मॉडरेशन आएगी ग्रोथ में। और हमेशा जो है स्टॉक्स इंक्रीमेंटल न्यूज़ पे रिएक्ट करते हैं या इंक्रीमेंटल न्यूज़ पे उस पर अल्फा क्रिएट हो सकती है कि जहाँ पे एक्सपेक्टेशंस लो हैं वहाँ पे अगर कोई पॉजिटिव सरप्राइज आ गई तो हमेशा रिटर्न्स वहीं से बनती हैं। जहाँ जहाँ पे ऑलरेडी एक्सपेक्टेशंस हाई है वहाँ हल्की फुल्की डिसअपॉइंटमेंट भी आ गई तो रिटर्न्स की उम्मीद कम हो जाती है।
One last question.